माता जी जल्दी जल्दी चलो, मुझे बहुत तेज़ी से भूख लगी है। पता है आपको माता जी उन लोगों ने मुझे खाने को कुछ नहीं दिया था, ऐसे ही बंद करके रखा था थाने में, कुछ भी नहीं दिया है। ये सोच लो कि बहुत तेज़ भूख लगी है।
कोई बात नहीं दामाद जी, चलिए। आपकी बीबी ने बहुत अच्छा अच्छा खाना बनाया है, काला जाम, रसगुल्ला, गुलगुले, पुआ, और कौन से पुआ वो होते हैं जो मालपुआ, सब कुछ बनाया है। वो कह रही थी जाओ और अपने दामाद को लेकर आओ, हम जब तक बनाते हैं। चलिए।
गिरधारी सीधे घर चलो, ठीक है? इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत हो गया तमाशा। और देख लिया, हमें ज़्यादा बहस करने की आदत नहीं है किसी से। तीन दिन से हो गए ये तमाशा देखते देखते, अब सीधे तरह घर चल दो।
बहस करने की आदत तो हमको भी किसी से नहीं है।
चलो बनवारी घर।
दामाद जी मेरे साथ चलो।
बनवारी तुझे अपनी माँ की कसम है, मेरे साथ घर चल।
दामाद जी तुमको मेरी बेटी लक्ष्मी की कसम है, मेरे साथ घर चलो। बहुत चीजें बनी है तुम्हारे खाने के लिए, चटनी से लगा के नून मिर्चा से लगा, हर चीज बनाया है। दामाद जी पता है मालपुए बनाए हैं आपके लिए और घेवर भी बनाया है।
अरे जब ज़िंदा बचूँगा तब तो जाऊँगा, मुझे तो तुम बीच से फाड़ डालोगी, मुझे लग रहा है मेरे हाथ पैर उखाड़ लोगी। अरे मेरी माता हो, मुझे छोड़ो तो, जहाँ को कहोगी मैं वहाँ चलूँगा। रुको रुको, छोड़ो तो, कैसे मेरे आफत में प्राण फंसे हैं। अरे माता जी आप ही छोड़ दो, सासू माँ आप ही छोड़ दो, बहुत तेज़ी से लग रही है, हाथ पैर बीच से फट जाएँगे।
तू मेरा बेटा है, मैं तो नहीं छोड़ूँगी तुझे, अपने साथ ही लेकर जाऊँगी। जिसका तू कुछ नहीं लगता है वो लोग छोड़े।
दामाद जी मैं तो छोड़ने से रही, आपको मेरे साथ चलना पड़ेगा मेरी बेटी के लिए। सोच लो, जिसके आप कुछ नहीं लगते उसके यहाँ नहीं जाओगे। आप तो मेरे दामाद जी हो, बेटे से बढ़कर हो।
लक्ष्मी की माँ बहुत हो गया, छोड़ दो मेरे बेटे को, वरना अच्छा नहीं होगा, इसका अंजाम बहुत बुरा होगा, सोच लो। मैं एक बार बोलूँगी, दोबारा नहीं बोलूँगी, दोबारा मैं ना मुंह लाल कर दूंगी लक्ष्मी के तरीके।
अरे जाओ जाओ पर्वतिया जी, अपना काम करो, ठीक है? ये बिल्ली कुत्ते वाली धौंस किसी और को देना। कहते नहीं है कुत्ता भी अपने दरवाजे का शेर होता है, तो तुम्हारी शेरगिरी खत्म हो गई है, ये हमसे मत दिखाना, ठीक है? हम नहीं डरते हैं। मेरी बिल्ली मुझे से म्याऊं?
किसकी बिल्ली किससे म्याऊं है? क्यों, तेरी क्या औकात है मुझसे बात करने की? पहले तू बात कैसे कर रही है, हैं? तमीज से बात कर ले, हम्म? बहुत बकवास ना करो, ठीक है?
तमीज से बात करो और होश की गोली खा लो, ठीक है? नहीं ये जो छिपकली की पूंछ लगी है ना भूरी बंदरी वाली, पकड़ के और गिन घुमा के फेंकूँगी ना तो जानकी कुंड में जाके गिरोगी चित्रकूट में। समझ में आया?
अच्छा, खाना तुम्हारे घर में वर बनता होगा, हमारे घर में तो चूल्हा ही नहीं है ना। <laughs> हम तो माटी कूड़ा खाते हैं। तुम खाना खाती, तुम्हारे घर में गेहूं है ना? हाँ सही बात है, गेहूं की रोटी खाती हो ना। हाँ तो मिट्टी कूड़े की खाते हैं, लकड़ी चबा लेते हैं, घास फूस खा लेते हैं, तो हम जानकी कुंड में फेंकोगी ना और हम जाके गिर जाएंगे। बुद्धू औरत, ऐसा मुक्का दूंगी, ऐसा मुक्का दूंगी, लक्ष्मण पहाड़िया में गिरेगी जाके, जिंदगी में ऊपर से नीचे नहीं आ पाएगी।
अरे यार लड़ना बंद करोगी? पागलों की तरीके लड़ रही हो। माता जी चुप हो जाओ, बहुत हो गया।
वही तो मैं तुझसे भी कह रही हूँ कि बहुत हो गया, मेरे साथ घर चल चुपचाप, ठीक है? वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा गिरधारी, सोच ले। बदतमीजी की हद पार हो चुकी है।
अरे मुझे छोड़ो तो, मेरे पैरों में लग रहा है, हाथों में लग रहा है, इतनी तेज तेज खींचे हो, ठेड़ा फटे जा रहे हैं मेरे। हैं? हाथ उखड़ जाएंगे मेरे, लूला लंगड़ा हो जाऊंगा तो कौन मुझे खाने को देगा? अच्छा खासा घूम रहा हूँ तब तो भूख मर रहा हूँ, कोई नहीं खाने को दे रहा है, और जब लंगड़ा लूला हो जाऊंगा तो पानी तक पीने को नहीं मिलेगा। हेलो लक्ष्मी, अरे कहाँ हो भाई? अरे आओ यार, अपनी माँ को लेकर जाओ यहाँ से, जान आफत में फंसी है। एक तो जैसे तैसे मैं थाने से छूट कर आया हूँ, और यहाँ देखो दोनों माता जी और तुम्हारी माँ ने पकड़ रखा है। वो कह रही मेरे साथ चलो, उन्होंने कहा मेरे साथ चलो यार, आओ इनको लेकर जाओ।
हाँ जी, क्यों ऐसे क्यों कर रही हैं? मना करूँ उनको? अगर अम्मा जी कह रही हैं तो अम्मा जी के साथ चले जाओ। अब बताओ मैं कैसे आऊँ, मैं तो यहाँ काम कर रही हूँ।
अरे मेरी माता काम वाम छोड़ के चली आओ सीधे यार, मैं बहुत परेशान हो चुका हूँ।
अच्छा चलो ठीक है, तो फिर आती हूँ, जाती हूँ, देखती हूँ अब क्या ड्रामा हो रहा है। साला उस दिन सड़क में ड्रामा हुआ, आज फिर सड़क में ड्रामा हो रहा है। ये मेरी सास ना, अब मैं क्या बताऊं, अब जो भी है ठीक है, ये ना मैं माँ को कुछ कह सकती हूँ ना सास को कुछ कह सकती हूँ, आखिर माँ तो दोनों हैं, क्या बोलूँ किसको। जो है सब ठीक है, ये जाती हूँ, जो होगा देखा जाएगा। हाँ जी बताइए क्या हुआ?
अरे देखो देखो लक्ष्मी आ गई, माता जी लक्ष्मी आ गई। अरे अब तो बख्श दो यार। ये पता है लक्ष्मी, इन दोनों माताओं ने मेरी जान खा के रखी है, अपनी अपनी तरफ को खींच रही हैं। हाँ तो खड़े जा रहे थे, मुझे लग रहा था अब तो फट जाऊंगा बीच से, तब है तुमको मजबूरी में फ़ोन किया है। सोचो हाथ पसारे पसारे फ़ोन किया है, मानती नहीं है।
अरे कोई बात नहीं माता जी कह रही हैं तो माता जी के साथ चले जाओ ना, क्या दिक्कत है?
वही तो मैं सोच रहा हूँ कि माता जी के साथ चला जाऊँ। अबे सासू माँ को कौन समझाए?
नहीं दामाद जी, मेरे साथ चलोगे, मेरे साथ मेरे घर।
मेरा बेटा है, मेरे साथ जाएगा, ठीक है? मुंह बंद कर अपना और निकल जाए यहाँ से। नहीं दिया ना खींच के तो नीला पीला नजर आएगा। अभी बहुत देर हो गई है।
माँ क्यों नहीं चल रही हो घर? घर चलो, उनका बेटा है तो उनके साथ जाएगा ना। उनका बेटा है तो मेरा भी दामाद है, ठीक है? हाँ सही कहा, तुम्हारा दामाद है ना, बेटा तो नहीं है ना, इसलिए बस चलो, इसी में भलाई है। बहुत हो गया, चलो इधर को सीधे, बहुत हो गया। अरे चल रही हूँ, मेरा हाथ तो छोड़। मुझे नहीं छोड़ना हाथ हाथ, सीधे घर चलो।
ओ my God, अब सुकून मिला। हम्म हम्म, आफत गई अब यहाँ से।
अब इज्जत के साथ घर चल दे, बहुत नौटंकी हो गई है। जितनी बेइज्जती करानी थी करा ली तूने, अब जो बाकी बचा है ना तो रख ले कल परसों के लिए, वो फिर करा लेना बाद में या खुद कर लेना। सीधे घर चल, तमाशेबाज।
मैं तो चल ही रहा हूँ, चलिए आप।
देखती हूँ कौन कितने पानी में है। सबकी हैकड़ी निकाल दूंगी दो मिनट में। बोलती नहीं हूँ तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं बोल नहीं पाती हूँ, बहुत सीधी सादी हूँ। मैं सीधी नहीं हूँ, इतनी खराब हूँ कि जो सोच लेती हूँ फिर मैं वही करके रहती हूँ।